हेलो गाइस, काफ़ी टाइम बाद हम मिल रहे हैं इस वीडियो के जरिए, तो फटाफट से मुझे कमेंट बता दो यार कैसे आपके हालचाल चल रहे हैं। और मैंने जो आपको थंबनेल में दिखाया निफ्टी 11400 पे, तो क्या ये सही है या फिर मैंने इसमें कोई एडिटिंग करी है? नहीं, ये बिल्कुल सही है। आपने अगर Groww एप्लीकेशन में जाके सैटरडे संडे को देखा होता तो Groww एप्लीकेशन इस सैटरडे को जो उसका जो डैशबोर्ड आता है stock market का कि उसमें निफ्टी एंड सेंसेक्स है, तो निफ्टी में अगर आप देखते हैं तो उसमें निफ्टी 11,400 से लेके 11,700 पे ट्रेड करा था। तो ये कैसे हुआ जबकि मार्केट कुछ फ्राइडे को दस छः सौ सात पे बंद हुआ था, तो ये कैसे ट्रेड करा था वो आप मतलब आप खुद भी देखते हो, आप शॉक हो जाते हैं। तो क्या Groww एप्लीकेशन यूज़ करना सही है या फिर उसमें बार बार ऐसी कोई दिक्कतें आती रहती है? इवन काफ़ी सारे stock भी जैसे वोडाफोन है वो बारह रुपये पे ट्रेड कर रहा था, तो मार्केट बंद होने के टाइम पे भी Groww एप्लीकेशन ट्रेड कर रही थी। तो क्या Groww एप्लीकेशन यूज़ करना सही है या फिर Upstox को यूज़ किया जाए? और क्या Upstox इतना भी सही है कि हम Upstox पे ही जाए और Groww में ना जाए? तो आज इस वीडियो में मैं कंपेयर करने वाला हूँ Groww एप्लीकेशन के प्रो एंड कॉन्स और Upstox के भी प्रो एंड कॉन्स की, दोनों में कुछ कुछ खराबियाँ है और काफ़ी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप चाहते हो कोई भी अच्छा प्लेटफॉर्म चूज़ करना कि मुझे कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट रहेगा मेरे लिए, अगर आप mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हो या फिर stock में, तो ये वीडियो आपके लिए बनी है। तो इस वीडियो को स्किप मत करना, पूरा देखना और मैं आपको बताऊंगा कौन सी एप्लीकेशन बेस्ट रहेगी आपके पर्पज़ के लिए। सो हेलो गाइस, मेरा नाम अनिल, आप देख रहे हो techsant and let's get started. So guys, सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि Groww एप्लीकेशन में उस दिन हुआ क्या था और मार्केट इतनी भाग कैसे गई थी सैटरडे को जब मार्केट बंद रहती है। तो मैंने एक छोटी सी स्क्रीन रिकॉर्ड कर ली थी आप लोगों के लिए, आपको दिखाने के लिए। तो ये जो है वो तीन जुलाई की है ये वीडियो और ये ग्यारह चार सौ पे दिखाई दे रहा है फ्राइडे को। और मैंने डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे एक बार मैंने टच किया था कि आपको प्रॉपरली दिख सके मतलब कौन सी वैल्यू पे चल रहा था। और ग्यारह चार सौ फ्राइडे को मैं देख के शॉक हो गया कि यार ये हो क्या रहा है, मतलब ग्यारह चार सौ तो काफ़ी मतलब आठ पॉइंट पाँच परसेंट भाग गई है। तो मैंने गया मतलब वापस से मैं गूगल पे जाके चेक किया कि यार मतलब कुछ मेरे से गलती हो सकती है या मतलब ऑटोमेटिक मार्केट भाग गई हो, ऐसे हो नहीं सकता। लेकिन मैं एक बार गूगल पे जाके मैंने चेक किया तो गूगल पे आपको मार्केट शो हो रही है दस पाँच दस छः सौ सात पे जो फ्राइडे को बंद हुई थी, तो गूगल तो सही दिखा रहा है। तो मैं बोला चलो यार ये गलती तो एप्लीकेशन की है, ये तो फिक्स हो गया। और एक दूसरी वीडियो मैंने शूट की थी जो कि चार जुलाई की है, सैटरडे की। यहाँ पे मैंने डेट भी आपको दिखा रहा हूँ चार जुलाई, और यहाँ पे भी अलग अलग पॉइंट पे उसका मतलब पॉइंट मार्क कर रहा हूँ कि आपको देख सके वैल्यू कौन सी है। और यहाँ पे ग्यारह छः सौ तेईस पे मार्केट अभी चल रही है, मतलब आप लिटरली देख सकते हो कि क्या मतलब कितना बड़ा बग आया है। और काफ़ी सारे लोग मुझे डीएम भी आए थे कि यार ये क्या हो रहा है, मतलब Groww एप्लीकेशन के अंदर मार्केट ऑटोमेटिकली भाग रही है सैटरडे को जब मार्केट बंद होती है तब। तो मैंने बोला कि यार ऐसा तो हो नहीं सकता, मैं एक बार जाके चेक करता हूँ। तब मुझे पता चला कि ये क्या इश्यू हो रहा है। और वापस मैंने वापस से मैंने किया तो वापस वैल्यू चेंज हो गई। बार बार वैल्यू चेंज होती रहती है, मतलब वापस मैं बैक करके वापस करता हूँ तो बार बार वैल्यू चेंज होती रहती है। तो मैं पक्का समझ गया कि ये Groww एप्लीकेशन का बग है। और एक मैंने वीडियो बनाई थी सोमवार की, जो कि छः जुलाई की, Groww एप्लीकेशन में हिंडाल्को का stock भाग रहा था उस दिन। और यहाँ पे आप मैं मतलब मैंने थोड़ा सा पीछे लिया, तीन जुलाई को हिंडाल्को का stock वन फोर्टी फाइव पे ट्रेड करा था और धीरे धीरे मतलब सोमवार को ये बढ़ा और बढ़ के ये 153 पे आ गया। ये आप बार बार मैं पॉइंट कर रहा हूँ, आप देख सकते हो 153.20 पे ये ट्रेड करा है, लेकिन ऊपर जो प्राइस शो रही है वो 145 की है। सो कैसे मैंने बात करी Groww एप्लीकेशन के कॉन्स की कि आपको क्या क्या चीज़ उसके अंदर फेस करनी पड़ सकती है बट फॉर stock के लिए। लेकिन मैं उसके प्रो की बात करूँ तो यार काफ़ी अच्छे प्रोस है।
कि सबसे पहला कि अगर आप चाहते हो mutual fund में इन्वेस्ट करना थ्रू Groww, तो यार बहुत ही बेस्ट एप्लीकेशन है mutual fund के लिए, क्योंकि यार सीधी बात है वो बनी इसलिए थी mutual fund के लिए। तो यार अगर आप चाहते हो mutual fund में इन्वेस्ट करना तो बिना कोई हिडन चार्जेस के, बिना कोई एक्स्ट्रा चार्जेस के आपका पैसा सीधा mutual fund में डाला जा रहा है। तो ये सबसे बेस्ट पार्ट है। और सेकंड मुझे जो अच्छा लगा वो है उसका कस्टमर केयर सपोर्ट, जो कि बहुत ही जेन्युइन, बहुत ही पोलाइट और सीधा मुझे मेरा मतलब मेरा सीधा कॉल लग जाता है उसके अंदर, तो यार कोई दिक्कत नहीं आती। अगर आप चाहते हो उसका कस्टमर केयर सपोर्ट नंबर तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से उसका फ़ायदा उठा सकते हो, क्योंकि गूगल में पता नहीं कौन सा लिखा होगा, लेकिन ये नंबर से आप डायरेक्ट Groww में बात कर सकते हो, जो कि बेस्ट मुझे लगा। लेकिन अगर आप पूछ रहे हो कि यार stock के लिए Groww बेस्ट रहेगा कि नहीं रहेगा, तो अगर मैं खुद का एक्सपीरियंस बताऊँ, अगर आप बिगनर हो, अगर आपको लिमिट नहीं पता है कि क्या लिमिट सेट करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, इंट्राडे डिलीवरी का ऑप्शन आपको सिलेक्ट नहीं करना है, कोई मगजमारी नहीं चाहिए, सीधा सीधा stock को लिया, बाई किया, सेल किया, ऐसा चाहिए, बहुत ही ईजीएस्ट एक्सपीरियंस चाहिए, तो आप Groww में जा सकते हो, क्योंकि बहुत ही ईजीएस्ट एक्सपीरियंस रहा है मेरा अभी तक का, कि उसमें ऐसा नहीं कि इंट्राडे करो डिलीवरी करो। जैसे Upstox में कैसा है कि इंट्राडे अगर आप सिलेक्ट कर रहे हो तो अगर आज के दिन आप उस stock को बेचते नहीं हो तो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। लेकिन Groww में ऐसा नहीं है, अगर आप उस कोई भी शेयर को परचेस करते हो, अगर आप उसको आज बेचते हो तो इंट्राडे गिना जाएगा, अगर आप उसको रख ले रहे हो लॉन्ग टाइम के लिए तो डिलीवरी ऑटोमेटिकली गिना जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपलेस्ट एक्सपीरियंस मुझे लगा, जो आप अगर चाहते हो तो आप कर सकते हो Groww के थ्रू। सो ये सब बातें Upstox के ऊपर कि क्या क्या चीज़ उसके अंदर अच्छी है, क्या क्या बुरी है, लेकिन मैं उसमें थोड़ा सा ट्विस्ट करना चाहता हूँ। पहले बुरा ही बता रहा हूँ कि यार क्या क्या चीज़ उसके अंदर अच्छी नहीं है जो मुझे बहुत ही बेकार सी लगी, और कौन सी कौन सी अच्छी है तो वो बाद में बताऊंगा। तो सबसे पहला कॉन्स ये है कि यार उसका कस्टमर केयर सपोर्ट कभी भी नहीं लगता है। कभी भी उसको लगा दो, फ़ोन लगा दो, तो कभी मेरा कस्टमर केयर सपोर्ट लगा ही नहीं आज तक। कभी कभी मराठी में बात करता है, कभी कभी ऐसे बोलते हैं कि भाई ये नंबर बिजी है, कभी कभी रिंग बज के कट हो जाता है। तो यार ये सारे हमारे बहुत ही बुरे एक्सपीरियंस रहे कस्टमर केयर सपोर्ट में, जो कि Groww में बहुत ही अच्छे हैं। तो यार अगर मैं कस्टमर केयर सपोर्ट की बात करूँ तो Groww में बहुत ही प्लस पॉइंट है और Upstox में बहुत ही बेकार से है। और mutual fund में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो Upstox में, तो यार मैं ये रिकमेंड कभी नहीं करता हूँ। अगर आप चाहते हो तो कर सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, लेकिन यार मेरा पर्सनली मानना है कि अगर कोई एप्लीकेशन जिस पर्पज़ के लिए बनी हो उसमें अगर हम जाए तो उसका मतलब जो पकड़ है वो उसमें ज़्यादा रहती है। जैसे Groww mutual fund के लिए बना है तो आप mutual fund के लिए Groww यूज़ कर सकते हो, लेकिन Upstox जो है वो stock के लिए बना है तो stock के लिए उसकी पकड़ ज़्यादा रहेगी, उसका प्लेटफॉर्म उस तरीके से मेंटेन रहेगा। तो ये सारी चीज़ें जो होती है जो जिस एप्लीकेशन जिस पर्पज़ के लिए बनी है उसी एप्लीकेशन को यूज़ करना, ये मेरा मानना है। लेकिन आप चाहो तो उसमें भी यूज़ कर सकते हो, mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर मैं बात करूँ stock की, तो यार आपको पता है Upstox है, zerodha है, ये सारे ऐसे प्लेटफॉर्म है जो आपको बहुत ही सारे ऑप्शन देती है। मतलब जितने भी ऑप्शन आते हैं, future and option, short selling, stop loss और वगैरह जो भी मतलब काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो stock के लिए Upstox बेस्ट रहता है। सो गाइस यहाँ पे मैंने बात करी Groww के प्रो एंड कॉन्स की और Upstox के प्रो एंड कॉन्स की। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि मुझे Demat account क्रिएट करना है अभी के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा, Groww, Upstox या फिर zerodha, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि zerodha को थोड़ा साइड वे कर दो, क्योंकि उसमें तीन सौ रुपये अभी Demat account का चार्जेस है। लेकिन Groww एंड Upstox अभी फ्री में है और आप बहुत ही सिंपलेस्ट एक्सपीरियंस करना चाहते हो stock market का तो आप Groww में जा सकते हो, क्योंकि बहुत ही सिंपलेस्ट एक्सपीरियंस है और बहुत ही अच्छा इंटरफेस है। मतलब बहुत मतलब बिगनर के लिए, क्योंकि उनको बहुत मगजमारी नहीं चाहिए, बहुत लिमिटेशन नहीं चाहिए।
लेकिन अगर आप मतलब बिगनर से प्रो होना चाहते हो, आगे जाके आपको ऑप्शन सिलेक्ट करना है, बहुत सारे मतलब आपको ट्रेड करना है, शॉर्ट सेलिंग करना है, स्टॉप लॉस लगाना है, तो आप Upstox में डेफिनेटली जाओ। आप Upstox के लिए आपके लिए बेस्ट रहेगा। और अभी के लिए मैं बोलूँ तो Upstox बेस्ट रहेगा। क्यों? क्योंकि एक बिगनर से प्रो आप होने ही वाले हो, आपको शॉर्ट सेलिंग और स्टॉप लॉस का ऑप्शन आपको चाहिए चाहिए, फ्यूचर के लिए भी चाहिए चाहिए, क्योंकि Groww में ये सारे ऑप्शन अभी तक अवेलेबल नहीं है और आने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो Upstox में भी बेस्ट स्कीम चल रही है। रेफरल स्कीम ये है कि अगर आप अभी Upstox में अकाउंट खोल रहे हो तो आपको 30 दिन तक ब्रोकरेजेस फ्री किया जा रहा है, आपका Demat account फ्री में खोला जा रहा है, प्लस आपको मनी कंट्रोल का फ्री सब्सक्रिप्शन जो कि दो हज़ार रुपये का है वो आपको फ्री में दिया जा रहा है। मनी कंट्रोल दे रहा है और आप कोई भी stock की एनालिसिस करना चाहते हो तो मनी कंट्रोल में जाके आप खोल के देख सकते हो और आप उसमें कुछ भी सीख भी सकते हो। सो गाइस, मुझे Upstox की ये ऑफर बहुत ही बेस्ट लगी एक यूजर के पर्पज से, क्योंकि यार उनके कुछ वन मिलियन पूरे हो चुके हैं, इसलिए उन्होंने ये ऑफर रखी है थोड़े टाइम के लिए, थोड़े टाइम पीरियड के लिए। और मुझे लगता है ये ऑफर लपकने में कोई देरी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि क्या पता यार बार बार ऑफर उनकी चेंज होती रहती है। और Demat account के जो चार्जेस है तीन सौ रुपये वो भी अभी फ्री कर दिया गया है। तो यार ये ऑफर मुझे काफ़ी बेस्ट लगी। और अगर मैं मेरी बात करूँ पर्सनली तो मैं Groww को भी यूज़ करता हूँ और Upstox को भी यूज़ करता हूँ। Groww में mutual fund के लिए यूज़ करता हूँ और Upstox में stock के लिए यूज़ करता हूँ। तो आप दोनों ही एप्लीकेशन को अच्छे से यूज़ कर सकते हो। लेकिन यार मैंने जैसे बताया कि उनका जो पर्पस होता है तो उस पर्पस को वो बेस्ट तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, इसलिए मैं जो पर्पस से एप्लीकेशन बनी है उसको मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ। और मैं Groww एंड Upstox दोनों की मेरी रेफरल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ रहा हूँ, आप वहाँ से उसका फायदा उठा सकते हो। मुझे थोड़ा बहुत रेफरल मिल जाएगा या फिर आप जो भी बोलो कमीशन वगैरह वो थोड़ा बहुत मुझे मिल जाएगा। और यार ये वीडियो बनाने का पर्पस यही था कि यार Groww एंड Upstox दोनों ही एप्लीकेशन हमारे सामने है, कौन से पर्पस से हम उसको यूज़ कर सकते हैं और कौन सा बेस्ट रहेगा, उसके प्रो क्या है, कौन क्या है, क्या क्या दिक्कत हमें आ सकती है, बस यार उतना ही था। तो होपफुली यार आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड के साथ, और कुछ भी कमेंट्स हो आपकी तो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो या फिर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। तो जहाँ पे भी आपको बेस्ट लगे वहाँ से आप मुझे पूछ सकते हो। और मैं मतलब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, stay tune, take care, good night.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden.